अतीक एहमद और अश्रफ की पुलिस हिरासत में हुई हत्या पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। इस हत्या को विदेशी अखबारों और चैनलों ने भी कवर किया है। जादतर विदेशी मीडिया संस्थानू ने हेडिंग में अतीक एहमद के लिए पूर्फ सांसर शब्द का इस्तमाल किया है। साथी लाइव टीवी पर हुई हत्या को हाइलाइट किया है। कई संस्थानू ने हत्या के दौरान आरोपियों द्वारा लगाए गए जैश्री राम के नारू का भी जिक्र किया है। ब्रिटिश अकबार दगाडियन ने इस खबर को कवर किया है। लिखा भारत में पूर्व सांसद और उसके भाई की लाइव टीवी पर गोली मार कर हत्या कर दी गई। अतीक जेल में उमरकैद की सजा काट रहे थे। उनके भाई अश्रफ पुलिस हिरासत में थे। आरोपियों ने 20 राउंड फाइरिंग की और एक दम से ही सरिंडर कर दिया। उसके बाद जैश्री राम के नारे लगाए। ये नारे मुस्लिमों के खलाब हिंदू राश्टवादियों के लिए युद घोश बन चुका है। इसके अलावा अखबार सुप्रीम कोट में दाखिल या चुका कभी जिक्र करता है। वहीं जर्मन मीडिया डॉचे वेले ने लिखा कि भारत पूर्फ सांसद उसके भाई की लाइफ टिवी पर कूली मार कर हत्या। जिस समय ये हत्या की गई उस समय पुलेस उन्हीं मेडिकल के लिए लेकर जा रही थी। ये हमला प्रियाग राज में हुआ है घटना की फुटेज में दिखाई देता है कि अपराधी हमले के बाद हिंदू वादी नारी लगा रहे हैं। साथ ही डी डी डब्लू ने लिखा कि दो नूपीडित भारत की मुस्लिम अल्वसंखिक समुदाय से थे। अल्जजीरा ने भी इस खबर को जगह दी है। स्टोरी में भारत के राजज नेताओ पर दर्ज सैक्डो केस की भी चर्चा की गई है। आगे लिखा है कि 2017 में बीजेपी सरकार आने के बाद यूपी के मुख्यमंतरी योगिया देतेनाद के खिलाफ दर्ज कई केस हटा लिए गए थे। इसके अलावा ब्रिटिश मीडिया बीबीसी ने भी इस खबर को जगह दी है। उसने हेडलाइन देते हुए लिखा कि अतीक एहमद पूर वो भारती सांसद और उसकी भाई की लाइव टीवी पर हत्या। बीबीसी ने अपनी स्टोरी में अतीक के खलाफ केस का जखर किया। साथ ही ये भी बताया कि वे उमर कैद की सजा काट रहा था। बतादे कि बीबीसी ने उसके बेटे असद के एंकाउंटर कभी जखर किया है। इसी तरह कई और मीडिया संस्थानों ने अंतराश्टे समचार एजंसियों के हवाले से इस घटना को कवर किया है फिलाल इस खबर में सिर्फ इतना ही बाकी और खबरे देखने के लिए जुड़े रही है जनसत्ता के साथ प्रिफ इतना ही जनसत्ता के साथ प्रिफ यूद आए झाल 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 झाल